Hello friends, myself Dr Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician director JaipurDoorbeen Hospital, एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हैं इस नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं एंडोमेट्रियोसिस के बारे में। आज हम जानेंगे कि आखिर एंडोमेट्रियोसिस होता क्या है। आपके डॉक्टर ने आपके आस पड़ोस में या कहीं पे पेपर में या कहीं ना कहीं आपने सुना होगा कि एक एंडोमेट्रियोसिस भी एक बीमारी होती है, लेकिन ये जानना बहुत ज़रूरी है कि आखिर एंडोमेट्रियोसिस क्या होता है, ये क्यों होता है, इसका कैसे पता लगाया जाए और आखिर इसका इलाज क्या है और इसके क्या इफ़ेक्ट हो सकते हैं। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि एंडोमेट्रियोसिस क्या होता है। एंडोमेट्रियोसिस महिलाओं के अंदर होने वाली एक पीरियड से रिलेटेड बीमारी है, जिसके अंदर महीने का ब्लड ट्यूब्स के द्वारा पेट के अंदर आकर आंतों के ऊपर, यूट्रस के यानी कि बच्चेदानी के पिछले हिस्से में या फिर दोनों तरफ के अंडेदानी के ऊपर और ट्यूब्स के ऊपर जमा हो जाता है और कुछ सेल्स भी वहाँ डिपॉजिट हो जाती है। और जब भी पीरियड आता है तो उन सेल्स के अंदर भी ब्लीडिंग होती है, यानी कि खून निकलता है। नॉर्मली तो जो बच्चेदानी से यानी कि यूट्रस से जो ब्लीडिंग होती है वो वजाइना से बाहर आ जाती है, लेकिन जब भी पेट के अंदर, एब्डोमेन के अंदर इन सेल से जो ब्लीडिंग होती है वो वहीं इकट्ठी हो जाती है, कलेक्ट हो जाती है, जिसके कारण वहीं पे थोड़ा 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 करके ब्लड इकट्ठा होता जाता है और ये धीरे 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 ब्लड जमता जाता है और ये स्टिकी मटेरियल बन जाता है, जिसके कारण आंतें, ट्यूब, ओवरीज सब आपस में चिपक जाते हैं और एक बड़ी गांठ का रूप ले लेते हैं। तो इस कारण इसको आ, कई बार चॉकलेट जैसा मटेरियल बन जाता है, जिसको हम चॉकलेट सिस्ट भी बोलते हैं। तो अंडेदानी के अंदर इस प्रकार का अगर चॉकलेट मटेरियल इकट्ठा हो जाता है तो ओवरी का एंडोमेट्रियोमा या चॉकलेट सिस्ट बोला जाता है। एंडोमेट्रियोसिस एक कॉमन बीमारी है, दस में से एक महिला के अंदर ये पाई जाती है, लेकिन इसका डायग्नोसिस उतना ही मुश्किल है, यानी कि जल्दी से इसका डायग्नोसिस बन नहीं पाता है। और आमतौर पर ये कहा जाता है कि एंडोमेट्रियोसिस का डायग्नोसिस बनने में पूरे दस साल लग जाते हैं। तो कैन यू इमेजिन कि how slow growing is the disease, कि कितना धीरे धीरे बढ़ रही है और कितनी सीवियरिटी हो सकती है। इसकी भी कई सारी स्टेजेस होती है कि stage one, stage two, stage three, stage four, इस तरीके की चार स्टेजेस होती हैं। हाँ, डेफिनेटली ये कैंसर नहीं है, बट मैं ये कहूँगी कि कैंसर से कम भी नहीं है, क्योंकि कैंसर में फिर भी कहीं दी एंड आता है, इसमें कोई दी एंड नहीं आता है। बहुत पेनफुल बीमारी है, बहुत ज़्यादा परेशान करती है और कई बार तो पेशेंट्स को इंजेक्शन्स और दवाइयों से भी आराम नहीं आता है, तो उसका एक ही इलाज बचता है, सर्जरी। और सर्जरी भी कई बार बहुत बड़ी या रेडिकल सर्जरी करनी पड़ सकती है। तो ये बीमारी के ऊपर डिपेंड करता है कि उसका क्या इलाज होने वाला है। अब आपको कैसे पता लगेगा कि आपको एंडोमेट्रियोसिस है या नहीं है? तो इसके कुछ प्रमुख लक्षण होते हैं, यानी कि आपके पेड़ों के हिस्से में, यानी कि पेट के निचले हिस्से में आपको दर्द बना रहता है। पीरियड्स के टाइम पे बहुत ज़्यादा सिवियर पेन होता है, यानी कि आपको दर्द बर्दाश्त नहीं होता है और ये दर्द पूरा थोड़ा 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 कई बार पूरे महीने भर भी बना रहता है। इसके अलावा किसी किसी को अगर यूट्रस का एंडोमेट्रियोसिस है, यानी बच्चेदानी के अंदर भी क्लॉट्स जमा हो गए हैं, तो उसको एडिनोमायोसिस बोला जाता है। और जिनको एडिनोमायोसिस हो, होता है उनको काफ़ी ज़्यादा क्रैम्प्स आते हैं और ब्लीडिंग भी काफ़ी ज़्यादा होती है। यानी कि अगर आपको हैवी ब्लीडिंग हो रही है पीरियड्स के दौरान, क्लॉट्स जा रहे हैं, बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है और महीने भर भी थोड़ा थोड़ा पेन बना है, तो आपको हो सकता है कि एंडोमेट्रियोसिस हो, तो एक बार डॉक्टर से ज़रूर मिल लीजिए। अब जब आप डॉक्टर के पास जाएंगे और आप उनको अपने ये सिम्टम्स बताती हैं तो डॉक्टर आपको एक सोनोग्राफी प्रेस्क्राइब करते हैं, क्योंकि एक सोनोग्राफी एक ऐसा टेस्ट है जिससे कि बच्चेदानी और दोनों ओवरीज़ के बारे में और बच्चेदानी के पिछले हिस्से में और आंतों के बारे में कुछ हद तक पता लगाया जा सकता है। और इसके लिए हम आपको ये रिकमेंड करते हैं कि आप टी वी एस यानी कि ट्रांसवेजाइनल सोनोग्राफी ही करवाइए, क्योंकि जो पेट के ऊपर से सोनोग्राफी की जाती है उसमें इतने अच्छे से नहीं पता चल पाता। ट्रांसवेजाइनल सोनोग्राफी का जो डायग्नोसिस है वो एम आर आई के इक्विवेलेंट माना जाता है, यानी कि इसका जो डायग्नोसिस सोनोग्राफी से जो बनाया गया है वो एम आर आई से भी कुछ हद तक बेहतर हो सकता है, क्योंकि इसमें जब हम प्रोब अंदर डालते हैं, यानी कि जब सोनोग्राफी का जो ट्रांसड्यूसर होता है वो वजाइना के अंदर डालते हैं, तो उससे कि पेन के स्पॉट भी लोकेट हो जाते हैं, क्योंकि पेशेंट को टच कर रहे हैं, पेशेंट जाग रहा है, पेशेंट बात कर रही होती है, तो हमें पता चलता है कि एग्जैक्टली पेन किस हिस्से पे हो रहा है और कहाँ पे ज़्यादा पेन है। तो हमें लोकेट कर सकते हैं कि यहाँ ये गांठ है और ये इस पेन से रिलेटेड है, ये दर्द इसी गांठ के कारण होता है। तो ये क्लिनिकल कोरिलेशन जो ट्रांसवेजाइनल सोनोग्राफी में हो सकता है वो एमआरआई में नहीं हो सकता। हाँ, लेकिन एमआरआई का भी एक अपना स्थान है, अपनी जगह है। अगर हमें लगता है कि आंतों में अगर ये बीमारी गई हुई है, यानी कि जब सोनोग्राफी करते हैं और जब पता चलता है कि आंतों के ऊपर गांठें बन गई हैं, बच्चेदानी के पिछले से और आंतों के बीच में जो जगह है वो ख़त्म हो गई है, या ऐसा लग रहा है कि पूरा बीमारी अंदर तक जाकर आंतों को ब्लॉक कर लिया है, तो फिर एमआरआई ज़रूरी होती है ताकि ये पता लग सके कि आंतों का कितना हिस्सा इन्वॉल्व है। तो हमें क्या कहीं आंतों को काट कर जोड़ने की ज़रूरत तो नहीं है या आंतों का कोई हिस्सा निकालना तो नहीं है। तो ये जो सारी प्लानिंग होती है सर्जरी की वो एमआरआई से हो पाती है। इसलिए मेन बेसिक टेस्ट तो ट्रांसवेजाइनल सोनोग्राफी यानी कि टीवीएस है, और टीवीएस के आधार पर बाद में ये रिकमेंडेशन दी जाती है कि एमआरआई की ज़रूरत है या नहीं है। अगर आपको डॉक्टर ये बोलते हैं कि एमआरआई की ज़रूरत है तो आप ज़रूर अपनी एमआरआई करवा लीजिए। इसके अलावा कुछ ब्लड टेस्ट होते हैं कि जो रूटीन होते हैं, यानी कि जैसे सीबीसी हो गया, थायराइड हार्मोन का टेस्ट हो गया, और एक सी ए वन ट्वेंटी फाइव करके टेस्ट होता है, जो C A one twenty five generally endometriosis के अंदर बढ़ जाता है, लेकिन सी ए वन ट्वेंटी फाइव को ओवरी के कैंसर का मार्कर भी बोला जाता है और ये जनरली उसमें भी बढ़ जाता है। तो सी ए वन ट्वेंटी फाइव का बढ़ना कई बार ये इंडिकेट कर देता है कि कहीं ये कैंसर तो नहीं है, बट एंडोमेट्रियोसिस में जनरली बढ़ जाता है, बढ़ता है लेकिन कैंसर जितना नहीं बढ़ता है, मॉडरेट लेवल पे बढ़ता है। तो इसलिए ये कह नहीं सकते कि उसमें कैंसर की संभावना कितनी है, बट जनरली एंडोमेट्रियोसिस के अंदर कैंसर की संभावना एक लाख के अंदर एक से भी कम के आसपास होती है, नहीं बहुत ही कम होती है, पॉइंट वन परसेंट या पॉइंट ज़ीरो वन परसेंट के आसपास। इसलिए बहुत ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, बट डेफिनेटली एंडोमेट्रियोसिस का इलाज बहुत ज़रूरी है। अब सोनोग्राफी में अगर आपको ये पता चलता है कि आपकी बच्चेदानी के अंदर एडिनोमायोसिस है या ओवरी के अंदर एंडोमेट्रियोमा यानी कि चॉकलेट सिस्ट है, या इसके आंतों के आसपास के हिस्से में आंतों के आसपास के हिस्से में कोई गांठें बन गई है जिसको कि नोड्यूल्स बोला जाता है, एंडोमेट्रियोटिक नोड्यूल बन गई है, तो डेफिनेटली आपको सर्जरी की रिक्वायरमेंट हो सकती है। लेकिन अगर गांठ का साइज़ बहुत छोटा है या फिर आपको दर्द इतना ज़्यादा नहीं है कि आपको टॉलरेबल है, तो उसमें कुछ गोलियां भी ट्राई की जा सकती है। तो ये जो आपका ट्रीटमेंट है वो इस चीज़ पर डिपेंड करता है कि आपकी बीमारी अभी किस स्टेज पर है। सोनोग्राफी और एमआरआई के आधार पर डॉक्टर आपकी स्टेजिंग डिसाइड करते हैं कि स्टेज वन है, स्टेज टू है, स्टेज थ्री है, स्टेज फोर की बीमारी है। और जनरली स्टेज वन, स्टेज टू पर मेडिसिन ट्राई की जा सकती है, लेकिन स्टेज थ्री और स्टेज फोर पर जनरली सर्जरी एडवाइस की जाती है। अब इसमें एक चीज़ और पूछी जाती है कि कहीं आपको बच्चे की रिक्वायरमेंट है या नहीं है। कई बार अपने को प्रेगनेंसी की रिक्वायरमेंट काफ़ी ज़्यादा होती है, हमें लगता है कि पहले हमें कंसीव करना है, पहले हमें प्रेग्नेंट होना है, तो ऐसी स्थिति में जो गोलियां दी जाती है उनसे प्रेगनेंसी नहीं हो पाती है, इसलिए फिर हमें सर्जरी की तरफ ही जाना पड़ता है। जब हम सर्जरी करते हैं तो हम आपकी दोनों तरफ की नलियाँ यानी कि फैलोपियन ट्यूब्स को चेक कर लेते हैं, हिस्ट्रोस्कोपी करते हैं। हिस्ट्रोस्कोपी से बच्चेदानी के अंदर का एनवायरनमेंट चेक किया जाता है कि वो प्रेगनेंसी के लिए हेल्दी है या नहीं है, और पेट में दूरबीन डालकर यानी लेप्रोस्कोपी से ये कंफर्म किया जाता है कि बीमारी किस हद तक है, स्टेज कौन से स्टेज पर है, और जो भी ठीक हो सकता है, जो भी बीमारी है, जो सिस्ट बन गई है या नोड्यूल्स बन गई है, उनको बाहर निकाला जाता है और अंदर के एनवायरनमेंट को हेल्दी बनाया जाता है ताकि आपकी जल्दी से जल्दी एक स्वस्थ बच्चे को कंसीव कर सकें और अच्छा बेबी को डिलीवर कर सकें। एक इन दोनों के बीच की सिचुएशन हो सकती है कि आपकी फैमिली तो कंप्लीट हो गई है, लेकिन अभी एज आपकी थर्टी थर्टी फाइव के आसपास है और कुछ ओवेरियन सिस्ट या एंडोमेट्रियोमा बन गया है या बच्चेदानी के अंदर एडिनोमायोमा या कुछ ऐसी भी थोड़ी बहुत बीमारी है कि जो दवाइयों से ट्राई की जा सकती है, तो उसमें पहले तौर पर फर्स्ट लाइन मेडिकेशंस दी जा सकती है, जिसमें कुछ गोलियां कुछ इंजेक्शंस होते हैं तो वो दी जा सकती हैं। और अगर उनसे तीन से छः महीने के अंदर कोई बेनिफिट नहीं आता है तो हम सर्जरी की तरफ भी जा सकते हैं, जिसमें कंजर्वेटिव सर्जरी प्लान की जाती है, जिसमें जो गांठ है या सिस्ट है उसको निकाल दिया जाता है और बाद में कुछ दवाइयों और इंजेक्शन पे चालू किया जाता है कि डाइनोजेस्ट नाम की गोली आती है जो हम दे सकते हैं, जिससे कि बीमारी जल्दी से वापस बनती नहीं है। तो इस तरीके से अब आपको ये पता चल गया कि अगर आपको पीरियड्स के दौरान काफ़ी ज़्यादा पेन है, बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है, क्लॉट्स आ रहे हैं और आपको असहनीय दर्द है, तो ये एंडोमेट्रियोसिस हो सकता है। उसके लिए आप डॉक्टर से मिलें, अपनी सोनोग्राफी या एमआरआई आप ज़रूर करवाइए। अगर उसके अंदर आपको कुछ बीमारी पता चलती है तो उसका इलाज ज़रूर लीजिए। इसके अलावा भी अगर आपके कोई क्वेश्चन हैं जिनके बारे में आप जानना चाहते हैं तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में लिखकर हमसे पूछ सकते हैं। मैं और हमारी टीम आपको इन सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे।
और यदि अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आगे के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। आपसे फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।